नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक सँडविच की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज मैं आपको पनीर ब्रेड सँडविच बना के दिखाने वाली हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बना सकते हो और आप इसे किसी भी सॉस, चटनी या सिर्फ चाय के साथ सर्व कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये पनीर ब्रेड सँडविच बनाने के लिए मैंने यहाँ 50 ग्राम पनीर लिया है और इसे मैंने एकदम स्मैश कर लिया है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटो डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें दो बारीक कट किए हुए हरी मिर्च डालनी है। तो आप हरी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हो। फिर उसके बाद हमें इसमें चार चम्मच दही डालना है। तो यहाँ मैंने चार चम्मच दही डाल दिया है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट किए हुए हरी धनिया डालने हैं। फिर आखिर में हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। फिर उसके बाद मैंने यहाँ ब्रेड लिया है। तो सबसे पहले अभी हमें इन ब्रेड का जो साइड होता है उसे एक चाकू से कट करना है। तो इस तरह से हमें इस ब्रेड का जो साइड है उसे कट करना है। तो आप इस ब्रेड का जो साइड का कट किया हुआ भाग है उसे फेंके नहीं, आप उसका भी रेसिपी के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी कि आप इस कट किए हुए ब्रेड का इस्तेमाल रेसिपी के लिए कैसे कर सकते हो। तो यहाँ मैंने ब्रेड के चारों साइड कट कर लिए हैं। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर टमाटो सॉस लगाना है। तो आप इमली की चटनी भी इस पर लगा सकते हो, नहीं तो आप इसके ऊपर ग्रीन चटनी भी लगा सकते हो। तो यहाँ मैंने एक ब्रेड के ऊपर टमाटो सॉस लगा दिया है। फिर हमें इसी तरह और एक ब्रेड के ऊपर ऐसे ही टमाटो सॉस लगाना है। तो अभी मैंने दोनों ब्रेड के ऊपर टमाटो सॉस अच्छी तरह से लगा दिया है। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर हमने जो पनीर का सालन बनाया है वो इस पे लगाना है। तो हमें ठीक तरह से इसके चारों तरफ अच्छी तरह से लगाना है। तो यहाँ मैंने ब्रेड के ऊपर पनीर का सालन अच्छी तरह से लगा दिया है। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर ब्रेड का दूसरा पीस ऐसे रख देना है। तो अभी ये सँडविच बनके तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसे तवे पे फ्राई करने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने गैस पे तवा रख दिया है। फिर हमें इसके ऊपर घी लगाना है।
तो आप घी की जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, मगर घी में सैंडविचेस टेस्टी बनेंगी। फिर आखिर में हमें अभी इस घी के ऊपर सैंडविचेस को फ्राई करना है। तो हमें दोनों तरफ से ब्राउन होने तक इन्हें अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो मैंने यहाँ तवे पे दोनों सैंडविचेस रख दिए हैं। फिर हमें इसके ऊपर फिर से घी लगाना है। तो मैंने इसके ऊपर अभी घी लगा दिया है और ये एक तरफ से अभी फ्राई हो चुका है। फिर उसके बाद हमें इसे चम्मच से इसे पलट देना है। तो मैंने यहाँ दोनों सैंडविचेस को पलट दिया है। फिर हमें इसे दूसरी तरफ से भी ऐसे ही ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो अभी ये सैंडविचेस दोनों तरफ से फ्राई हो चुके हैं। फिर हमें इन सैंडविचेस को चाकू से ऐसे बीच में से कट करना है। तो ये देखिए अभी ये पनीर ब्रेड सँडविच बनके तैयार हो चुका है। तो आप इसे किसी भी सॉस, चटनी या सिर्फ चाय के साथ सर्व कर सकते हो। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में पनीर ब्रेड सँडविच बना सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.